नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है 9 सितंबर शुक्रवार सुबह सवा आठ बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना ने कहा कि आदर्श संजीवनी नवजीवन जैसी मल्टी स्टेट क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटियों द्वारा राजस्थान के छोटी बचत करने वाले लाखों लोगों की गाड़ी कमाई को हड़पा गया है। इन सब पीड़ित परिवारों के साथ धोखा हुआ है। केंद्र सरकार को पीड़ित निवेशकों को राशि लौटाने में मदद करनी चाहिए। आंजना गुरुवार को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित सहकारिता मंत्रियों के सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ अपने शेखावाटी दौरे में पैतृक गांव किठाना से सालासर बालाजी के दर्शन करते हुए खाटू श्याम जी पहुंचे। करीब दो बजे उनका विशेष हेलीकॉप्टर सरकारी पार्किंग स्थल पर बने हेलीपैड पर उतरा, जहां गार्ड ऑफ ऑनर के बीच सांसद सुमेधानंद सरस्वती, पूर्व चिकित्सा राज्य मंत्री बंशीधर बाजिया, पालिका अध्यक्ष ममता मुंडोतिया सहित प्रशासनिक अधिकारियों ने उनकी अगवानी की। राजस्थान में संचालित आपातकालीन नंबर 100 और 108 को राष्ट्रीय आपातकालीन प्रतिक्रिया प्रणाली 112 के साथ एकीकृत किया जाएगा, लेकिन ये नंबर भी काम करते रहेंगे। लोगों को 100 और 108 नंबर अच्छी तरह से याद है, अतः इन नंबर को आपात स्थिति के लिए काम में लिया जाता रहेगा। किसी भी प्रकार की आपात स्थिति के लिए 112 भी डायल किया जा सकेगा। मुख्य सचिव उषा शर्मा ने सचिवालय में आपातकालीन प्रतिक्रिया सहायक प्रणाली के क्रियान्वयन के लिए गठित स्टेट अपेक्स कमेटी की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता कर रही थी। राजस्थान सिविल सेवा अपील अधिकरण ने गुरुवार को जिला मुख्यालय पर कार्यरत school व्याख्याता का स्थानांतरण भीलवाड़ा करने पर रोक लगा दी है। इसके साथ ही प्रदेश के प्रमुख शिक्षा सचिव, शिक्षा निदेशक व अन्य को नोटिस जारी कर जवाब मांगा गया है। अधिकरण के सदस्य एन एम काला व सदस्य शुचि शर्मा की पीठ ने यह आदेश कोठी नातामाम के भौतिक विज्ञान के व्याख्याता बेनी प्रसाद सोनी की अपील पर दिया। इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना आज 9 सितंबर से शुरू होने जा रही है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सुबह साढ़े दस बजे आगरा रोड स्थित खानिया की बावड़ी के जीर्णोद्धार कार्य का शुभारंभ कर योजना की शुरुआत करेंगे। इसके बाद घाट की गुनी टनल के पास बने अंबेडकर भवन पर सभा का आयोजन किया जाएगा। सभा में भीड़ जुटाने की जिम्मेदारी शहर के विधायकों को दी गई है। राजस्थान क्रिकेट संघ के अध्यक्ष वैभव गहलोत गुरुवार को एसएमएस स्टेडियम स्थित खेल परिषद कार्यालय पहुंचे। यहां राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर कृष्णा पूनिया से मुलाकात की। राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद के मुख्य खेल अधिकारी वीरेंद्र पूनिया ने वैभव गहलोत को जानकारी दी कि ग्रामीण ओलंपिक का सफलतापूर्वक आयोजन किया जा रहा है। अब 12 से 15 सितंबर तक ब्लॉक स्तरीय खेल प्रतियोगिताएं होंगी, जिसे लेकर सभी तैयारियां पूरी की जा चुकी है। इस खेल महाकुंभ को लेकर काफी उत्साह का माहौल है। राजस्थान के वेटरनरी college में एडमिशन के लिए राजस्थान प्री वेटरनरी टेस्ट रविवार को सुबह 10 बजे से bikaner, उदयपुर और जयपुर के परीक्षा केंद्रों पर होगी। राज्य भर के 8,138 कैंडिडेट्स इस exam में हिस्सा ले रहे हैं। वेटरनरी यूनिवर्सिटी ने exam के लिए तैयारियों को अंतिम रूप दे दिया है। परीक्षा केंद्र पर निगरानी के लिए यूनिवर्सिटी की ओर से पर्यवेक्षक और सहायक पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए हैं। परीक्षा के आकस्मिक निरीक्षण के लिए उड़न दस्तों का गठन किया गया है।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चुनावी शंखनाद करने जोधपुर आ रहे हैं। भाजपा इस बार प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा और लोकसभा चुनाव की तैयारियों की शुरुआत मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के गृहनगर जोधपुर से कर रही है। गृह मंत्री अमित शाह के स्वागत की तैयारियाँ विशेष रूप से की जा रही है। उनका राजस्थानी परंपरा से भव्य स्वागत किया जाएगा। इसके लिए शहर के लगभग सभी प्रमुख चौराहों को भाजपा के झंडों से सजाया जा रहा है। प्रमुख स्थानों पर रंगोली बनाकर स्वागत किया जाएगा। गृह मंत्री अमित शाह के आगमन पर एयरपोर्ट से आयोजन स्थल तक के मार्ग में अनेक स्थानों पर कार्यकर्ता पुष्प वर्षा से स्वागत करेंगे। गृह मंत्री अमित शाह के जोधपुर दौरे व संभाग स्तरीय बूथ अध्यक्ष संकल्प महासम्मेलन की तैयारियों को लेकर दिन भर बैठकों का दौर चलता रहा। इसमें भाजपा के प्रदेश संगठन महामंत्री चंद्रशेखर, संभाग प्रभारी व प्रदेश महामंत्री भजन लाल शर्मा, सम्मेलन के प्रभारी पूर्व सांसद नारायण लाल पंचारिया, ओबीसी मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के प्रभारी राज्यसभा सांसद राजेंद्र गहलोत ने ओबीसी मोर्चा कार्यकारिणी व बूथ सम्मेलन के व्यवस्था संबंधी समितियों की बैठकों में चर्चा कर व्यवस्थाओं को अंतिम रूप दिया। भाजपा के प्रदेश महामंत्री भजन लाल शर्मा ने बताया कि दोनों ही आयोजन के लिए अलग अलग समितियों का गठन किया गया है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने जोधपुर सर्किट हाउस में पत्रकारों से बात करते हुए कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा पर कहा कि कांग्रेस जोड़ने का नहीं, तोड़ने का काम करती है। प्रधानमंत्री मोदी ने सबका साथ, सबका विकास के माध्यम से देश को जोड़ने का काम पहले से कर रखा है। जोधपुर में सुरसागर विधायक सूर्यकांत व्यास जीजी ने चौपासनी दिव्य लोक संस्थान के बाहर सेक्टर 18 व 18 ई के बीच बनने वाली सड़क के निर्माण कार्य का शिलान्यास किया। इस दौरान नगर निगम दक्षिण के महापौर किशन लड्डा व पार्षद महेश परिहार भी उपस्थित रहे। क्षेत्रवासियों ने सभी जनप्रतिनिधियों का स्वागत किया। जोधपुर के जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता ने गुरुवार को बाईजी का तालाब के संरक्षण एवं सौंदर्यकरण कार्य का अवलोकन किया। निर्माणाधीन कार्य के नक्शे में परिवर्तन सुझाए तथा यूटिलिटी शिफ्टिंग के लिए निर्देश दिए। जोधपुर विकास प्राधिकरण के उपायुक्त चंचल वर्मा ने जिला कलेक्टर को वर्तमान में चल रहे मिट्टी भराई के कार्य के साथ ही आगामी कार्य योजना की जानकारी दी। जिला कलेक्टर ने जोधपुर विकास प्राधिकरण के मुख्य अभियंता राकेश परिहार एवं ठेकेदार से प्राचीन जलाशय के प्रस्तावित निर्माण कार्य को प्राथमिकता के साथ नियत समय पर तथा पूर्ण गुणवत्ता के साथ करने के निर्देश दिए। धौलपुर सरमथुरा नगर पालिका क्षेत्र में गुरुवार शाम करीब चार बजे रेलवे स्टेशन से करीब 100 मीटर पहले बाड़ी से सरमथुरा आ रही नैरो गेज ट्रेन का इंजन अचानक पटरी से उतर गया। हालाँकि लोको पायलट की सूझबूझ के चलते बड़ा हादसा होने से टल गया। घटना की सूचना मिलने पर आसपास के ग्रामीणों की बड़ी संख्या में भीड़ एकत्र हो गई। जानकारी के अनुसार धौलपुर से सरमथुरा आने वाले यात्रियों के लिए नैरो गेज ट्रेन बड़ा महत्वपूर्ण साधन है। ये सरमथुरा उपखंड सहित समीपवर्ती उत्तर प्रदेश के तांतपुर जाने वाले यात्रियों के लिए सीधा साधन है और इसी रेल से ही रोजाना गरीब तबका समेत सैकड़ों लोग प्रतिदिन सफर करते हैं।
राजस्थान विश्वविद्यालय के संगठक कॉलेजों में पढ़ रहे ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने स्नातक पाठ्यक्रमों के सेकंड और थर्ड ईयर में प्रवेश के लिए अब तक शुल्क जमा नहीं करवाया है, वो 10 सितंबर तक ऑनलाइन शुल्क जमा करवा सकेंगे। संगठक महाविद्यालयों में विद्यार्थियों की दूसरी प्रवेश सूची आज 9 सितंबर यानी शुक्रवार को जारी की जाएगी। द्वितीय प्रवेश सूची में चयनित विद्यार्थियों को संबंधित महाविद्यालय में 10, 11 और 13 सितंबर को दस्तावेजों का सत्यापन करवाना होगा और साथ ही 15 सितंबर से 17 सितंबर तक ऑनलाइन माध्यम से अपना प्रवेश शुल्क जमा करवाना होगा। जोधपुर में गणेश महोत्सव के उपलक्ष्य में सुरसागर स्थित कृष्ण वाटिका में चल रही नौ दिवसीय श्री राम कथा के पांचवें दिन कथावाचक संत मुरलीधर ने गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित श्री रामचरित मानस के बालकांड में वर्णित अहिल्या उद्धार व जगत जननी मां सीता के स्वयंवर प्रसंग के तहत भगवान राम एवं लक्ष्मण के जनकपुर नगर भ्रमण के प्रसंग को सुनाया। प्रसंग के अनुसार उन्होंने कहा कि बुद्धि से बढ़कर कोई वरदान नहीं हो सकता। इस दौरान मानस की सुंदर संगीत में चौपाइयां सुनकर श्रोता मंत्रमुग्ध नजर आए। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।